हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल ओली च्वेल में दोस्तो आज हम इस वीडियों बात करेंगे कि सेयद मुस्ताकली टॉफिक हनालाज के पहले सेमी फाइनल मैच की और साथ ही बनाएंगे हम ड्रेमलेंग ले टीम तो दोस्तों मिस यूट्यूब चैनल स्वस्क्राइब निकार तो स्वस्क्राइब कर लें जिससे क्याने अला हार मैच के अपडेट साथ है और जो भी दूस्तों फाइनल टीम अपडेट होती है या कोई भी इन्फरमिमेशन होगी वह मैं आपको टेलिग्राम पर पोस्ट कर दूगा तो चल अगर जो लाकरिए लास्ट के दो मैचों की तो पहला जो मैच वह था वह आता ओछी पीचाद मैच वह था मुंबाई का पंजाब से वह था मुंबाई साइट वा Mini पिच प जिससे कि जो लेकस хлवाई की वह एंच उप ची तो 20 उप तो का तो फाह मैच था जिससे कि दोनोही और दोस्तों आगर आपने देखा है वह लास्ट मैच में 40 ओवर है 464 बने तो समझ सकते हैं आप कैसी पीछ थी वह जो साइड में मैच वा था फिर बात करें पर जो एवरेज स्कोर है वह 175 का है फिर बात करें पर दो अगर चेसिंग की तो दो ही मैच जीती हो पांच मैच हारी है तो जो भी टीम है वो टोस जीतके पहले बैटिंग करना पसंद कर दी क्यूंकि यहां पर जो मैच जो इसकोर है एक बार इसकोर बन गया तो जल्दी चेस नहीं हो पाता क्यूंकि बाद में जो इस पीनल को थोड़ी बहुत हैल्प मिलते जिसके कारल यह इसकोर थोड़ा तो टफ हो जाता है प्रिबात का इंज्गी कोई निया किसी पलेव को कोई अपड़ेट होता तो मुझा टेली ग्राम पर पोस्ट कर दूंगा आप महां पर जाकर देख सकती हूं फिर बात कहीं करनाटका की यह करनाटका का स्कूर्म है और दोस्तों करनाटका ने लगाता सा जीशन पर रही थी गुरुप A में फर्स्ट पर तमिलाड हुए तो काफी कुछ डिपेंड गया है लोके साउल देवदत और बनीश पांडे पर बात करें बोलिंग में तो यहां पर अभिमन्यू मिथुन स्वियज गोपाल और रोहित मौरी यह थी उनों प्लेव हैं जिन पर अब जो इन फोम प्लेव है उसमें लोके साउल और देवदत यह दोनों ही काफी अच्छी फोम है फिर मनीश पांड भी अच्छी फोम में फिक करू नायर अच्छे प्लेयर है और तींच अच्छी इनिंग्स खेल लगए इस टूनाइमेंट में तक और रोहन कदम लास्ट म यह मैच हुआ तो रोहन कदम के चादा चांस की बैटिक ना पाए फिस गद परवंद इस पांडे है जो कि बोलिंग में थिक ठा कर ले रहे है फिर परवीन दूबे अच्छे बोला रहे है लेकिन अभी यह उतनी विकेट नहीं ले पाई जितनी ले सकते थे फिर सेयर्स गो और दोस्तों यह 12 पॉइंट के साथ गुरुप टॉप में थी इन्होंने गुरुप बी में हव्याना ने टॉप किया था हाला कि यह दोनों ही टीम है जो आई है यह नेट वन के कारण ही क्वालिफाय हो पाई है और दोस्तों हव्याना भी लास्ट का मैच अपना हार गी थी महराष्ट्र लेकिन काफी अच्छी इन्होंने भी टक्कर दी थी लेकिन हाद फिर भी हार गई और दोस्तों हजाना भी काफी अच्छी फोम में है क्योंकि इनके बास सका बैटिंग में दिखा जाए तो कोई इतना बड़ा नाम नहीं है कि जिससे की हाँ यह कह सके कि इनकी की टीम में कोई इस्टार प्ले है हालागी बोलिंग में अमित मिस्रा यह जवेंद्वे चहल जैसे बोलर जरूर है लेकिन बैटिंग में कोई भी बड़ा नाम नहीं है फिब इसके बाद भी यह सेमी फाइनल तक पहुची काफी अच्छी टीम मानी जाएगी फिर भी इसको फिर दोस्तों बात के बोलिंग में तो यहां पर यह जवेंद्वे चहल है है अमित मिस्रा काफी कुछ डिपेंड करेगा इनको पर क्योंकि जवेंद्वे चहल जो है वह बेक्थू बूलर है और अगर यह आज के मैंच में नहीं चलते तो डेफिनिल्टी यह कह सकते कि आज अगर जाएगी और हरसल पर दोस्तों सेकंड विकिट टेकिंग बोलर है इस टूनामेंट के अब बात के पलेइंग लगत की तो बिसोनी है हरसल पर टेल स्विवम चोहान हिमान सुमित कुमार जीते शवरा खेल सकते आज की मैं जाए फिर रावल तेवेद्याद्याद्व अ अब बात के दोस्तों जो इनके हरसल पर टेल स्विवम चोहान और हमानसुर आना सुमित कुमार लाश्ट मैचे तीन विकिट लेते अच्छा कद्रें बोलिंग में फिर इसके बाद राहूल तेवेद्या अच्छे बोलर है फिर जैयन्त यादव फिर यूजवेंद्रे चहल और आसे सुड़ा अभी तक अपने नाम के प्रफोर्मेंस नहीं दे पाएं अच्छे प्ले रहे लेकिन और दोस्तों यहां पर इस नोई भी अभी तक कोई खास अच्छी प्रफोर्मेंस नहीं दे पाएं लेकिन बड़े प्लेर हैं और किसी भी मैच में अच्छी प्रफोर अब बात करें पर जो मेरा ओपीन ने उसके अकोर्डिंग दोस्तों करनाटका को जीतना चाहिए कि करनाटका की टीम में बैटिंग हो बॉलिंग या ओल आरॉड ने सेक्षिन हो हर डिपार्टमेंट अच्छे प्ले रहें और बड़े प्ले रहें फिर दोस्तों यहमार टेलिगाम लिंक है तो अभी तक आपने टेलिगाम जोइन नहीं है तो जोइन कर लें जिससे की आपके अच्छ की अपडेट पोस्ते है अब चलते हैं अपने डेम 11 टीम पे तो दोस्तों बात करें यहां विकेट की प्रिंग में तो मारे पास हीकमत अच दोनों ही काफी अच्छी प्ले दो काफी अच्छी प्ले अगर आप चाहिए तो यहां पर रोहन कदम को ले सकते लेकिन दोस्तों को सिफ ग्रेंड लिग में ही ट्राय करें कि इनकी बैटिक नहीं आ पाए तो आपको अच्छे पॉइंट नहीं मिलेंगे और यहां पर आप इस नोई को भी ले सकते जो की बड़े प्ले रहें और ओपनिंग करेंगे तो एक अच्छा उप्शन लेएगा आपके लिए फिर बात करें यहां पर दोस्तों और हरसल फटेल सुमित कुमार और परवीन दूबे को लेखा है यहां पर हमारे पास एक उप्शन है जाउलत व और यहां पर आप ले सकते हो परवंदेश पांड़ को लेकिन दोस्तों मैंने इनको इसलिए निलिया क्योंकि यह तो बैटिंग की उतने आनिपाती और दूसरी चीज है कि टेम इन से बोलिंग कम ही करवा रहे है और परवीन दूबे यहां पर पूरे चार ओर डालते हैं त और काफी विक्टे लिए अभी तक अगर अमित मिश्वा को छोड़ते हैं तो फिर यहां पर आप ले सकते हो आशिस हुड़ा जो की एक फास्ट बोला रहे है और यह दैथ होवर और ऑपनिंग यही करते हैं अपनी टीम के लिए बोलिंग में और तो दोस्तों इतने अच्छे उप्शन है नहीं अगर आप इसे क्रेडिश मैंटरें कर ले तो यह जविंद्र चाहल और आभी मन्नी उमिध्यन यह दोनों ही काफी अच्छे उप्शन है आपके लिए तो बात करें दोस्ते आपर कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो हमा ओपनिंग भी करेंगे तो काफी अच्छी चोई से बैटिंग में भी अच्छे रन बना ले रहे हैं फिर यहां पर हिमान सुराना के साथ भी आप जा सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में इतने ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए यह तो लाइक करना चैनल सब्सक कर तो